Virat kohli के बिना कोई टीम नहीं।
BCCI पर उठाए दिग्गज ने सवाल। t20worldcup2024 बहुत करीब है। आईपीएल के बाद in fact T20 world cup is something जिसका सब इंतजार कर रहे हैं और ऐसे में Indian team as a Indian team जो है अपना आखिरी इंटरनेशनल मुकाबला जो है वो खेल चुकी है। और इस टाइम पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर Virat Kohli T20worldcup 2024 खेलेंगे या नहीं, क्योंकि एक आर्टिकल सामने आया था जहां पे बड़ी खबर ये थी कि Virat kohli को शायद BCCI कंसिडर नहीं करने वाली है और उसमें एक्सप्लेनेशन भी लिखी हुई थी कि क्योंकि वेस्ट इंडीज की स्लो पिचेस कोहली को इतना सूट नहीं करेगी। साथ ही साथ ये भी था कि अजीत अगरकर जो कि चीफ सेलेक्टर है उन पर अब ये पूरा डिसीजन जो है, क्योंकि ये बहुत डेलिकेट डिसीजन है और बहुत लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे तो अच्छा नहीं होगा, बहुत बड़ा डिसीजन है। लेकिन अब पाकिस्तानी दिग्गज खिलाड़ी ने सवाल उठाए हैं BCCI पर और उन्होंने बताया है कि Virat kohli की t20worldcup 2024 में जगह बनती है या नहीं।
जब ये खबर आई थी कि Virat kohli को ड्रॉप करने के बारे में सोच रही है BCCI t20worldcup 2024 से, इस खबर को सुनते ही कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर फैंस के बीच में तहलका मच गया था, क्योंकि हर कोई खबर सुन के शौक था, सिर्फ फैंस ही नहीं बल्कि दिग्गज भी, कि Virat kohli जो हमेशा आईसीसी टूर्नामेंट्स में स्टेप अप करते हैं, खासकर t20 world cup में उनके आंकड़े बाकियों के बेहतर में काफ़ी ही ज़्यादा शानदार है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा रन जिस खिलाड़ी के, जिसने हमेशा क्लच प्लेयर रहे हैं, हम 2022 t20 world cup Pakistan का मुकाबला नहीं भूल सकते। 14 और 16 t20 world cup दोनों लगातार साल में यहाँ पे T player of the tournament का अवार्ड जीता था। तो ऐसे में कैसे आप उस खिलाड़ी को निकाल सकते हो, खासकर तब जब वेस्ट इंडीज़ में वो खेल चुके हैं, एक्सपीरियंस है, रन स्कोर उन्होंने कर रखे हैं, लेकिन स्टिल जब ये क्वेश्चंस काफ़ी उठना शुरू हुए तो अब पाकिस्तान के दिग्गज ने यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं Virat kohli का सपोर्ट किया है और बड़ा बयान दिया है। नजरें डालते हैं उनके इस बयान पर। मोहम्मद इरफान ने यहाँ पे कहा है कि मेरे पास इसके बारे में कोई दूसरा विचार नहीं है, आप Virat kohli के बिना अपनी टीम नहीं बना सकते क्योंकि वे बहुत बड़े बल्लेबाज हैं। हम सभी ने देखा कि उन्होंने पिछले साल वनडे विश्व कप में क्या किया था। अगर कोहली उस मौके पर कदम नहीं उठाते तो भारत 3 से 4 मैच हार जाता, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ ग्रुप स्टेज मैच भी शामिल थे, जहां भारत ने शुरुआती विकेट खो दिए थे। उन्होंने अपने दम पर मैच खत्म किया। उन्होंने हाल के दिनों में मैच जीते हैं, उनकी जगह पर सवाल उठाना उचित नहीं है। t20 world cup में Virat kohli की जगह पर सवाल उठाने वाले लोग गली cricket से हैं।
बिल्कुल, ये था पूर्व पाकिस्तानी खिलाड़ी का बयान। विदाउट अ सेकेंड थॉट उन्होंने बोला कि Virat kohli ऐसा नहीं हो सकता कि किसी टीम का पार्ट ना हो और उन्होंने यहाँ पे ओडीआई world cup का एग्जाम्पल दिया, फॉर्म का एग्जाम्पल दिया कि Virat kohli की फॉर्म बहुत कमाल की थी, पर्टिकुलरली ओडीआई world cup में बहुत सारे ग्रुप स्टेजेस के भी ऐसे मैचेस थे जहां पे अर्ली विकेट्स गिर चुकी थी, लेकिन Virat kohli ने बहुत कमाल की परफॉर्मेंस दिखाई थी। इनफैक्ट मैं इन मान्य अगर आप रोहित शर्मा की परफॉर्मेंस पर नजरें डालेंगे तो रोहित शर्मा भी इतना खुलकर तभी खेल पा रहे थे क्योंकि उन्होंने भी अपने बयान में कहा था कि मुझे पता है नीचे virat kohli है, और ऐसे में virat kohli को कंसिडर ना करना बहुत बड़ी गलती भी हो सकती है BCCI की। बट then again अभी तक इस पर कोई ठोस खबर या कोई ठोस डिसीजन सामने नहीं आया है। लेकिन not just, not, not just पूर्व खिलाड़ी बल्कि यूनिवर्सल बॉस क्रिस गेल का भी मानना था कि virat kohli T20 world cup की किसी भी टीम में जगह बनाते हैं तो world cup 2024 तो virat kohli उनके हिसाब से खेल रहे हैं।
ऑब्वियसली कहीं ना कहीं अगर देखें तो हर कोई यहाँ पे दूसरे देश के खिलाड़ी भी कहीं ना कहीं कहते हैं कि अगर हमें किसी दूसरे कंट्री से कोई खिलाड़ी अपने पास रखना हो तो वो virat kohli होंगे, और ऐसे में जहाँ इंडियन टीम के पास है वो खिलाड़ी virat kohli है ऑलरेडी, वो उन्हीं खिलाड़ी को बाहर करने की बात कर रहे हैं, वो भी नॉर्मल बायलेटरल की बात नहीं हो रही, यहाँ पे एक आईसीसी टूर्नामेंट की बात हो रही है जहाँ वैसे ही टीम इंडिया नहीं जीत पा रही है दस सालों से ट्रॉफी, और वहाँ पर भी जहाँ टीम इंडिया कॉम्पिटिटिव cricket दिखाती है, सेमीफाइनल फाइनल तक पहुँचती है, उन सब में अगर देखोगे तो हर टूर्नामेंट में virat kohli का सबसे बड़ा रोल कहीं ना कहीं बैटिंग से होता है, जहाँ दूसरी तरफ यहाँ पे रोहित शर्मा होते हैं, वहाँ एक तरफ virat kohli होते हैं, और ऐसे में भी कहीं ना कहीं अब virat kohli ही नहीं खेलेंगे तो ऐसे में कहीं ना कहीं ऑब्वियसली फैंस का भी ये बयान यहाँ पे आ रहा है कि अगर विराट नहीं खेलते टीम इंडिया वैसे भी ट्रॉफी नहीं जीत रही, और अब तो वैसे भी कहीं ना कहीं भूल जाओ अगर विराट को नहीं खिलाया जाता। हालांकि होपफुली ये सारी बातें जो है सिर्फ एक अफवाह हो, क्योंकि अभी तक ऐसा कुछ क्लियर नहीं है। तो जब ये सारी कंफर्मेशन कि विराट खेलेंगे या नहीं होगा तब जब BCCI करेगी इस T20 world cup 2024 के लिए भारतीय टीम की स्क्वाड का ऐलान।
अ, बिल्कुल पूर्व खिलाड़ियों का मानना है virat kohli को खेलना चाहिए T20 world cup 2024 form virat kohli के पास है, साथ ही साथ बाहर की कंडीशंस में जो है एक्सपीरियंस virat kohli के पास है।
हम्म।
लेकिन दिग्गज क्या कह रहे हैं, virat kohli का बल्ला क्या कह रहा है, फॉर्म उनकी कैसी है, ये चीजें इग्नोर भी कर देंगे, लेकिन उनका एक्सपीरियंस इज समथिंग जो शायद ही टीम इंडिया में कोई उनकी जगह पर पूरी कर पाए।
बिल्कुल।
और ऐसे में T20 world cup 2024 पर जैसा कि मान्य ने कहा कि अभी तक कुछ कंफर्म रिपोर्ट या फिर कंफर्म डिसीजन नहीं आया है, क्योंकि अभी तक तो जितना एक्सपीरियंस virat kohli के पास है, जितना उन, उन्होंने परफॉर्म करके दिखाया ओडीआई world cup 2023 में, उस हिसाब से तो जगह बना रहे हैं और अपने एक्सपीरियंस की वजह से भी। बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports, like share subscribe Toofan sports.
Toofan sports.